हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप सब? मेरे चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपको बताऊंगी तीन कलर से बनने वाला डिज़ाइन, जिसे आप ज़्यादा कलर में भी बना सकते हैं। तीन कलर तो इसके लिए ज़रूरी हैं, तीन तो हमें लेने ही पड़ेंगे। तो कैसे बनता है डिज़ाइन मैं आपको बताती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, इस डिज़ाइन को बनाने के लिए हमें बारह के मल्टीपल से फंदे लेने होते हैं और कैसे करते हैं इस डिज़ाइन को शुरू मैं आपको बताती हूँ। दो फंदे मैंने अपने एक्स्ट्रा लिए हैं, उनको बुनने के बाद देखिए दो फंदे एक्स्ट्रा और नौ फंदे हमारे बुनने हैं। सबसे पहले हमें अपने नौ फंदे बुनने हैं। जो हमने बेस कलर लगाया उसके हमें नौ फंदों की बुनाई करनी है। देखिए फ्रेंड्स, नौ फंदे बुनने के बाद हमें जो तीन फंदे हैं वो हमें दूसरे कलर से लेने हैं, जो हम इसमें दो कलर लगाना चाहते हैं। तो जैसे मैंने नीचे इसमें ये वाला कलर लगाया ग्रीन, तो मैं अब आपको तीन फंदे ग्रीन के लेने हैं। बारह फंदों का ये पूरा डिज़ाइन है। तीन फंदे ग्रीन के और फिर से वही नौ फंदे हमें अपने बेस कलर के ले लेने हैं। ये डिज़ाइन बनने के बाद बहुत ही सुंदर लगता है। बच्चों के स्वेटर में ये डिज़ाइन बहुत ही प्यारा लगता है। कैप में भी इसको डाल सकते हैं। लड़कियों की जो कार्डिगन वगैरह बनते हैं इसकी भी टाइप उसमें भी डाल सकते हैं। तीन फंदे हमारे ग्रीन के हैं और नौ फंदे हमारे येलो के हैं। इस तरीके से हम ये जो डिज़ाइन है ये उल्टी सीधी दोनों सिलाइयों में ही डलता है। उल्टी सिलाई में से कैसे डालते हैं मैं आपको बताती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, उल्टी सिलाई जो हमारी आई है दूसरी सिलाई, पहले हमारे ये पांच फंदे तीन फंदे थे, अभी ये वाले हमारे उल्टी सिलाई में पांच फंदे हो गए। एक फंदा इधर से और एक फंदा इधर से जोड़ते हुए हमारे पांच फंदे हो गए। बीच वाले फंदे जो नौ फंदे थे वो हमारे सात फंदे हो गए। अब देखिए सीधी सिलाई में हमें कैसे करना है। सीधी सिलाई में फ्रेंड्स ये पहले हमारे जो पांच फंदे थे, अब हमारे इधर से एक एक फंदा और इसके साथ हम बुन लेंगे और हमारे ये पांच के बजाय अब ये हमारे सात फंदे बनकर तैयार हो जाएंगे। देखिए अब हमारे ये सात फंदे हो गए हैं और बाकी जो फंदे बचे हैं वो हमारे बेस कलर के ही रहेंगे।
जो पहले पाँच फंदे थे वो अब सात फंदे हो गए हैं। देखिए, अब ये पूरी सिलाई हम ऐसे ही बुन लेंगे। और अब हमें ये जो आगे का हमारा इसका प्रोसीजर है वो इस तरह से रहेगा। मैं बताती हूँ आपको। देखिए फ्रेंड्स, पहले हमारे तीन फंदे थे, फिर हमारे पाँच फंदे, अब सात। अब जो ये हमारी सात वाली लाइन है, सात फंदों वाली लाइन है, ये हमें चार बार ऐसी रिपीट करना है, यानी कि हमारी दो सिलाई हो चुकी, एक सिलाई हो चुकी है, तीन सिलाई और अभी हमारी इसी तरीके से होगी, उल्टी भी सिलाई और सीधी भी इसी तरीके से हमारी ये रिपीट होती रहेगी। देखिए देखिए फ्रेंड, जिस तरीके से हमने पहले तीन, फिर पाँच और फिर उसके बाद सात और सात की हमने चार रो कंप्लीट की हैं, चार लाइन मतलब कंप्लीट की हैं। उसके बाद हम जैसे हमने बढ़ाया था उसी तरीके से हम एक एक फंदे को घटाते हुए चले जाएँगे। अब हमारे सात फंदों से ही फिर से पाँच फंदे हो जाएँगे। देखिए अब हमने इधर से भी एक फंदा ले लिया है, यानी कि अपने बेस कलर का। बेस कलर का एक फंदा बढ़ाते हुए फिर से अपने वही पांच फंदे हमारे ग्रीन कलर के बच जाएंगे। पांच फंदों की हमारी एक ही लाइन रहेगी। ये देखिए यहाँ से भी एक फंदा कम हो जाएगा। देखिए इस तरीके से अगली सिलाई में हम आते हुए ये फिर से हमारे तीन फंदे रह जाएंगे। अब आगे बताती हूँ कैसे करते हैं। देखिए फ्रेंड्स, ये वाली जो लाइन है ये कंप्लीट होने के बाद ये फिर से हमारे तीन फंदे आ गए हैं। अब तीन फंदे जो हैं इनमें हमें कैसे करना है, देखिए मैं बताती हूँ आपको। इसमें हमें जो तीन फंदे हैं, एक फंदा फिर से हम अपना बेस कलर का बना लेंगे और जो बीच वाला फंदा है ये हम अपना रेड कलर का बनाना है। ये वाला फंदा हमें, ये देखिए ये फंदा हमें अपना रेड कलर का बनाना है, एक बीच वाला, तीन के बीच वाला जो फंदा है।
और बाकी जो ग्रीन, दूसरे वाला ग्रीन है वो अपना बेस कलर का ही बना, ग्रीन वाला बेस कलर का हो जाएगा। अब यहाँ पे हमारे सभी फंदे बेस कलर में जा चुके हैं और एक जो बीच वाला फंदा है तीन में से वो रेड का आ गया है, बाकी सभी हमारे बेस कलर के बन जाएंगे। ये जो बुनाई है ये हर सिलाई में डलती है, उल्टी में भी और सीधी में भी। उल्टी सिलाई में भी इस, इसमें हमें प्रोसीजर करना होता है और सीधी सिलाई में भी करना होता है, तो इसलिए इसे बड़े ध्यान से बनाना होता है। देखिए ये वाला बेस कलर आ गया, तो जो ये बचा फंदा ये हमारा रेड कलर का आ जाएगा। फिर से वही बेस कलर। अब ये पूरी सिलाई ऐसे ही बनाते हुए उल्टी सिलाई में ही इसका जो डिज़ाइन है वो बदल जाता है। मैं बताती हूँ आपको कैसे बनता है आगे। देखिए फ्रेंड्स, जो हमारा रेड वाला फंदा है, जो हमने एक सिंगल फंदा लिया है, अब उससे पहले वाले जो दो फंदे हैं हमारे वो रेड के हो जाएंगे और ये रेड वाला जो फंदा है ये हमारा बेस कलर का हो जाएगा। उल्टी सिलाई में है ये वाला जो हमारा, ये हमारा बेस कलर का हो जाएगा जो एक सिंगल रेड फंदा था। और जो इसके आसपास वाले दो दो फंदे हैं, दो इस साइड और दो इस साइड, ये हमारे रेड कलर के हो जाएंगे। देखिए इस तरीके से जो हमारा पहले रेड था वो हमने बेस कलर का कर दिया, दो इधर के दो इधर के रेड हो गए। आगे के जो हमारे फंदे हैं हम वैसे ही बुन लेंगे। और दूसरे वाले में भी हमें ऐसे ही करना है। दूसरे वाले इस वाले प्रोजेक्ट में भी दो फंदे इधर रेड हो जाएंगे, दो इधर रेड हो जाएंगे, ये रेड वाला फंदा हमारा बेस कलर में बदल जाएगा। अब देखिए फ्रेंड्स, अब हमारे दो फंदे रेड इधर हैं, दो इधर है, बीच में हमारा बेस कलर है। अब हमारा एक फंदा और इधर से हम रेड कलर का बना लेंगे। अब हमारे पहले ये दो फंदे थे, अब इधर हमारे रेड कलर के तीन फंदे हो जाएंगे। देखिए अब हमने यहाँ पे तीन फंदे कर लिए हैं रेड के।
ये देखिए, एक फंदा और इधर जुड़ गया और ये वाला जो है बीच वाला, ये हमारा बेस कलर का ही रहेगा। और इधर जो हमारे दो फंदे हैं, इसके साथ में एक फंदा हम और ऐड कर लेंगे और जोड़ लेंगे एक फंदा। देखिए, अभी हमारे तीन फंदे हो गए इधर, तीन इधर हो गए। बाकी बेस कलर वाला जो है हम आगे बेस का ही बने, बना लेंगे। अब कैसे बनाते हैं आगे मैं बताती हूँ। देखिए फ्रेंड्स, अब ये तीन फंदे हैं रेड के, तीन इधर हैं, एक ये बेस कलर है। अब इधर एक और बेस कलर का फंदा हम रेड का बना लेंगे। देखिए, अब ये दो हो गए, ये ये तीन हो गए। और ये जो चौथा फंदा है, जो पहले हमारे रेड का था, इसको हम अब अपना बेस कलर का बना लेंगे। अब हमारे बीच में एक फंदा इधर से, एक फंदा इधर से बेस कलर के हो जाएँगे तीन फंदे, ये देखिए। और इधर जो दो फंदे रेड बचे हैं, ये भी हमारे तीन ही हो जाएँगे, क्योंकि हम एक फंदा हम इधर से और ले लेंगे बेस कलर से। तो इस तरीके से ये डिज़ाइन जो है बनता है। अगर आप स्टेप बाय स्टेप बनाएँगे तो डिज़ाइन बहुत अच्छा बनकर तैयार होगा। मैं बताती हूँ आपको कैसे बनाते हैं इस डिज़ाइन बनता है ये आगे डिज़ाइन। देखिए इस तरीके से ये डिज़ाइन बनकर तैयार हो गया है। देखिए कैसा लगा मेरा आज का डिज़ाइन और कैसा लगा बताने का तरीका। और अब आप इसमें जो दो सिलाई हैं ये और मतलब जो आपका बेस कलर है उसी की बना लेना और फिर से आगे अपना डिज़ाइन जो है रिपीट करना। कमेंट बॉक्स में बताना कैसा लगा मेरा डिज़ाइन। अब मिलते हैं किसी नई और अच्छी वीडियो के साथ।